नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है invest right की एक नई वीडियो में दोस्तों आशा करता हूं कि आप सभी लोग कुशल मंगल होंगे और अपनी investment journey को अच्छे से चला रहे होंगे इस investment journey में किसी तरह की help अगर आपको लगता है कि आप श्केनी हो तो बिल्कुल बेजी जचाग आप लोग मुझे कमेंट कर सकते है रिप्लाइम में आप लोगसों को जरूर करूंगा चलिए दोस्तों आज की वीडियो की बात कर लेते हैं आज की वीडियो का टॉपिक है क्या है क्या है डॉस्तों आजmaya आ कि और आप पेराहि कि इन दोनों funds में से किस में इसको invest करना चाहिए या फिर इन दोनों funds में invest कर सकते हैं इस topic पर आज की वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे देकि mainly topic वीडियो का ये होने वाला है कि SBI के दो funds हमें देखने को मिलते हैं एक large and mid cap category का और एक SBI magnum mid cap fund तो दोनों funds में basically क्या difference हमें देखने को मिलेगा दोनों में से किस fund में हमें invest करना चाहिए कौन सा हमारे लिए ज्यादा फायदे मनसा भीत हो सकता है इस topic पर हम लोग detail में आज की वीडियो में समझेंगे तो आप सभी लोग वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखेगा क्योंकि यहां कि एक चीज में आप सभी को समझाओंगा बिल्कुल simple भाशा में सबसे पहले तो पमार जी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर मैं सभी वीवर्स की तरफ से आपका स्वागत करता हूँ चलिए बात करते हैं आपके topic पर topic आपका बहुत बढ़िया है क्यों की दोनों यह फंड्स हैं SBI एक AMC company assets management company जिसको बोलता है इसको के अंदर फिर काफी सारी schemes आपको देखने को मिल जाती है उन्हीं schemes में से एक आ जाएगी SBI large and mid cap SBI large and mid cap और एक fund हमारा आ जाएगा SBI magnum SBI magnum mid cap दो funds आपको देखने को यहां मिलते हैं काफी सारी schemes और भी देखने को मिलते हैं mainly दोनों के बारे में आज की वीडियो में बात करेंगे versus लगा देते हैं कि दोनों में से कौन से आपके लिए ज्यादा profitable हो सकता है देखिए दोनों का basic समझेंगे मैं आपको पूरी तरह से दोनों funds के बारे में detail में समझाऊंगा ताकि आप लोग खुद से भी अपना decision ले सके कि आपके लिए large and mid cap बढ़िया है या फिर आपके ल clear हो सभी funds की basic जानकारी आपको हो ताकि आप decision खुद से ले पाएं कुछ लोग comment भी देखे कर रहे हैं कि सरम लोग direct investment करें या फिर regular investment करें देखें उसके बारे में काफी बार में वैसे वीडियो में आप लोगो clear कर चुका हूं direct investment में आपका expense ratio कम रहता है regular investment में आपका expense ratio मज नहीं पा रहे हैं किस तरह से करें हमें तो कोई न कोई चाहिए फिर आप regular plans में invest कीजिए कोई दिक्कत नहीं है expense ratio का जो फरक आएगा वो बात की बात है investment शुरू करना mainly जरूरी है तो आप चाहाए direct करें चाहाए regular करें दोनों के अपने फाइदेवर नुकसान होते हैं investment investment जरूर शुरू करें आईए sbi large and mid cap fund के पहले basic की बात करूँ देखिए cb के नियम सभी funds पर लागू होते हैं कुछ ना कुछ नियम सभी के लिए बनाये गया है large and mid cap fund की बात करूँ यहाँ minimum 35% पैसा कहा invest किया जाएगा large cap में large cap में minimum 35% पैसा कहा invest किया जाएगा mid cap में एक चीज़ और आपको डिटेल में समझाता हूँ देखिए जब हम mutual fund में invest करते हैं तो mainly 3 जगह हमारा पैसा diversify किया जाता है कौन सी वो 3 जगह है वो भी समझे large cap mid cap और small cap इन तीन जगह आपका पैसा जो पैसा आप invest करेंगे diversify किया जाएगा large cap companies यह तीन आप companies माल लीजिए large cap mid cap small cap large cap के अंतरगत इंडिया की top 100 companies आएगी mid cap के अंदर 101 से लेकर 250 rank तक की company आएगी और small cap में 251 से लेकर 500 rank तक की companies आएगी तो total 500 company में हमारे पैसे को diversify किया जाना है अब उन 500 में से large cap mid cap और small cap तीन जगह किस किस तरह से diversification होना है हर एक fund में यह अलग तरीके से किया जाता है इसी के हिसाब से आपके returns बनते हैं इसी के हिसाब से आपका risk तै होता है कि आप कितना risk ले सकते हैं जितनी बड़ी company उतना कम risk जितनी छोटी company उतना ज्यादा risk ये एक basic चीज़े आप समझ लीजिए अब देखिए large and mid cap fund की बात करूँ minimum 35% पैसा इंडिया की top 100 companies में जा रहा है minimum 35% पैसा 101 से लेकर 250 rank तक की companies में जा रहा है ये हो जाता है हमारा SBI का large and mid cap fund बाकी का जो rest बसता है वो चाहे large में allocation बढ़ जाए चाहे mid में बढ़ जाए चाहे fund manager इसको small में बढ़ा ले ये fund manager के उपर depend करेगा अब आ जाते हैं SBI magnum mid cap fund की तरफ देखिए mid cap category का fund है यहाँ minimum 65% पैसा कहा जाएगा mid cap में mid cap companies के stocks में याने की किन stocks में 101 से लेकर 250 rank तक की companies के stock में अब आप देखिए यहाँ जरूरी नहीं है कि large cap का allocation कितना रहे है 65% पैसा ही आपका इन companies में चला गया और यहाँ कितना गया था minimum 35% पैसा यहाँ large cap को भी add किया गया था यहाँ बाकी देखेंगे detail में जाके large और small को कितना add किया गया है तो यह basic difference आपको दोनों में देखने को मिलेगा थोड़ा सा और detail में जानने के लिए दोनों funds पर चलते हैं और देखते हैं कि fund manager ने पैसे को diversify किस तरह से किया है और दोनों के returns भी देखेंगे कि returns में हमें दोनों में क्या फर्क देखने को मिलता है चलिए पहले आ जाते हैं mid cap पर mid cap की में बात करूँ SBI Magnum mid cap fund की देखें दोनों funds अपनी जगह काफी बढ़िया है fund की performance दोनों की ही वाकई बहुत जबदस्त रही है देखें यहाँ अगर मैं diversification देखू mid cap में इन्होंने रखा है कितना minimum 65 रखना अनिवार यह है यहाँ इन्होंने mid cap में कितना रखा है वो देखेंगे mid cap, small cap, large cap आपको और भी clear यह चीज़ हो जाएगी देखें यह सभी topics वीडियो के माद्यम से देखने और समझने बहुत ज़रूरी है क्योंकि पैसा आप इन्वेस्ट करेंगे चीज़े clear होनी बहुत ज़रूरी है देखें mid cap में 65.54% यह पैसा हमारा mid cap में जा रहा है small cap में 19.52% और large cap में केवल 7.2% पैसा देखें जैसे मैं आपको बताया large cap, mid cap, small cap यहां से आप देखके समझ लिए सकते हैं small cap में 19.5% रखा है large cap में केवल 7% रखा है returns की अगर मैं बात करूँ last 5 years के CAGR returns अगर आप देखें तो 25.37% के देखने को मिले है CAGR returns last के 5 years के चलिए अब आजाते हैं large and mid cap category की तरफ large and mid cap SBI large and mid cap fund चलिए अब देखते हैं इसका diversification fund manager दुआरा किस तरह से किया गया है देखिए large cap में हां कितना रखा है वो देखेंगे large cap में कितना mid cap में कितना और small cap में कितना देखिए large cap में हां रखा गया है 40.78% mid cap में रखा गया है 37.34% और small cap में रखा गया है किवल 13.13% अब आपको और भी clear ये हो जाएगा देखिए small cap में allocation यहां कम है small cap में यहां small cap का allocation आपको ज्यादा देखने को मिल रहा है साथ ही साथ large cap का allocation यहां बहुत ज्यादा है और यहां बहुत ही कम है यानि कि mid cap category का fund large and mid cap fund के मकाबले ज्यादा risk होता है क्योंकि यहां large cap का allocation बहुत कम है और यहां large cap का allocation अच्छा खासा देखने को मिल रहा है returns की बात कर लेते हैं last five years के CAGR returns अगर आप देखें तो 21% के देखने को मिलते हैं इसी तरह से returns में भी आपको फर्क देखने को मिलेगा जितना ज्यादा आप risk लेते हैं उतना ही ज्यादा आपको mutual fund से return भी मिलता है क्योंकि risk बढ़ रहा है पैसा small cap companies में ज्यादा जाएगा returns बनते हैं लेकिन risk भी बढ़ता है अगर आप long time के लिए पैसे को invest कर रहे है तो mid cap category भी काफी बढ़िया category है ऐसा नहीं है कि mid cap category के returns risk ज्यादा है तो ऐसा नहीं है बहुत ज्यादा risk भी नहीं है mutual fund तो वैसे देखे overall risk ही है दोनों में compare कर रहा हूँ इसलिए mid cap category large and mid cap के मुकाबले थोड़ी सी more risky आपको देखने को मिलती है तो दोस्तो यहीं आज का topic था कि large and mid cap category का funds आपके लिए बढ़िया रह सकता है या फिर SVA Magnum mid cap fund आपके लिए बढ़िया रहेगा देखे अगर आप long term investor है तो आप दोनों में से किसी भी fund में जा सकते हैं लेकिन अगर आप थोड़ा सा risk कम करना चाहते है mid cap category के मुकाबले तो आप large and mid cap category में जा सकते हैं तो दोनों funds काफी बढ़िया हैं और अगर आपके सवाल पर मैं आऊँ आपको दोनों funds में invest करना था आप देखे ज़रूरी नहीं है कि एक ही AMC के दोनों funds ले करता हूं कि टॉपिक आपको पूरी तरह से clear हुआ होगा अब आप अपने लिए एक सही decision यहां ले पाएंगे तो दोस्तों कोई किसी तरह confusion रह गया और मुझे comment जरूर कीजेगा बाकी दोस्तों ये कोई recommendation नहीं है